पूरे इंडिया की अगर हम लोग यहां पर बात करें तो अभी तक 43,20,000 km तक रोड बना दिये गया है और आने वाले समय की अगर हम लोग बात करें तो 2025 तक 23 निव हाईवे बनने वाले है नहीं के अंडर में रहे के तो इससे यही पता चलता है कि आप लोग को यहां पे बहुत सारी opportunities निव निव मिलने वाली है और बहुत सारी काम चली रही है और पैंडमिक सिच्वेशन के कारण कुछ धीमी हुई है लेकिन अभी यह बहुत speed से आगे बरती जा रही है क्योंकि अगर आप देखोगे तो road का importance एक अपना अलगी होता है कोई भी sector में बात कर लो आप real state में हो या आप कोई नई company कोलना चाते हो कोई दुकान कोलना चाते हो कोई घर लेना चाते हो तो उसमें जो सबसे major role play करता है development में वो है roads and highways का क्योंकि आप हमेशा जब भी घर कर दोगे तो देखो कि मैं जो घर लेने वाला हूँ उसके आसपास road है कि नहीं अगर घर आपके road के पास में है तो उसकी जो rate होती है वो अलग हो जाती है कोई industry अगर setup है तो road की जड़ोत परती है क्योंकि वहां तक raw materials को पहुचाना है क्योंकि बहुत बड़ी बात है road नहीं रहेगा तो कुछ नहीं होगा तो बहुत कुछ वहां पे आपको सीखना परेगा और उसमें सबसे पहले आता है highway के layers ठीक है हम लोग क्या करते हैं कोई भी highway को कोई भी road को बनाते है तो layer wise हम लोग compaction करते हैं अलग-अलग material रहता है अलग-अलग चीजे रहती है वो सब चीज क्या रहती है इसके बारे में knowledge होना फिर उस highway का surveying हो गया challenge marking हम लोग कैसे करते हैं फिर auto level के द्वारा leveling करना GPS coordinate को fix करना फिर camber का calculation camber से related सारे specification ts के द्वारा center line marking करना एक road का यानि कि centering करना फिर किसी भी highway का estimation करना quantity survey करना साथ में boundary wall जो उससे relevant रहते हैं या drainage system कोई भी road का drainage system आपको सही करना ही पड़ेग करता है drainage system एक road को बनाने के लिए तो उसका quantity survey हो गया उसका BBS हो गया फिर जितने भी तरह कि यहां पे mix design होते हैं अलग-अलग road होते हैं हर road का अलग-अलग तरीके से mix design proper जो हम लोग official site पर रहके करते हैं वो सारा कैसे करते हैं उसको सीखना साथ में जो road के लिए highways के लिए जो आये specification हम लोग follow करते हैं जिसको मौर्थ कहा जाता है सब चीज road and highways का जो है वो मौर्थी है तो आपको इसका सारा specification इसका important points उसको study कैसे करना है यह सारा चीज और साथ में यहाप ए detail BOK को study करना उसको कैसे बनाना है उससे related billing को फिर क्योंकि without BOK आप billing नहीं कर पाओगे त आप लोग को तो यह सब सारा main content था अब इस main content के भी अंदर में micro level में आपको छोटा छोटा चीज सिखाया जाएगा वो सारा भी मैं आपको वीडियो के last में बता देंगा कि क्या total चीज cover करने वाला है अगर आप लोग चाहते हो तो उस PDF को आप लोग download भी कर सकते हो और उस किसी और से सीखो अपने घरने की सीखो किसी भी institution से लेकिन आपको सीखना तो है तो मैं आपको recommend करेंगा कि किसी professionals के पास से सीखो और detail में सीखो तो आप लोग के लिए सिविल गुरुजी लाया है highway construction training का course जिसको वो 15 आगस्त को launch करने वाला है और pre launching offer में ये 270 engineers को मिलेगा ब गुरुजी आपको pre launching offer में ये provide कर रहा है 8,847 रुपीज में लेकिन आपको ये इस discounted price में तभी मिलेगा जब आप code apply करोगे और वो code है CIVIL civil इस civil code को जब apply करोगे तभी जाके आपको इस भारी भरकम discounted price में इतना बड़ा course आपको मिल सकता है तो इसी वीडियो को description में आपको link मिल जाएगा उस link पर click करना है और आपको proceed करना है last में आपको आपको apply coupon को option मिलता है उस पर आपको CIVIL apply करना है तब जाके आपको ये discounted offer में वहाँ से मिलेगा वरना आपको नहीं मिलने वाला है इस course के benefits के बारे में बात करें तो आपको तो practical चीजे सब सिखाई जाएंगी ही साथ में आपको ISO certified certificate यहाँ पर मिलने वाला है और यहाँ पे regular live route session होते रहते हैं जिसमें आप professionals के through आपके project से related भी अगर आपके पास करते हैं तो वो भी आप यहाँ पे पूछ सकते हो अपने query को resolve करवा सकते हो उसके बाद 730 days का आपको course validation मिल जाता है highway case study से related आपको यहाँ पे सीखने को मौका मिलेगा उसके बाद आपको practical site related video सब provide करवाई जाएंगे और trader का support आपको हमेशा ही मिलता रहेगा और यह आप certificate देख सकते हो जो कि ISO certified है और जब आप course का bid कर लेते हो तभी आपको यह मिलने वाला है तो आप यहाँ पे अब देख सकते हो कि यह पूरा micro level में इस course का content है जो मैंने अभी main topic आपको बताया था उस topic के अंदर में यह micro level पे यह साचीच बताया गया है आप यहाँ पे देख सक आपको एक अच्छा कासा idea हो जाए कि इतना कूछ आपको इस course में इस basic price पे आपको मिल रहा है तो मैं आपको बोल रहा हूं कि एक बार PDF को आप डावरोट जबूर कर लिजिए इसी वीडियो को description में आपको PDF का link मिल जाएगा पहले आप course content को बारकी से पढ़िए आपको सही लगे तो ही लिजे वरना आपके उपर है तो याद रहे आपको CIVIL code को apply करना है इसको लेने के लिए link description में मिल जाएगा उस पे जाके ठीक है ताकि आप बाई वरकम discount को आप ले सको और अगर आपके पास मन में कोई भी query है कोई भी दिक्कत है तो 911 001234 पे आप call करके अपने पोर्स content को चेक कर लिए कोई भी doubt है तो number पे आप call करके बात कर सकते हैं तो friends आज के लिए इतना ही है मिलते है next video में जाए हिंद